हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज की एक नई वीडियो में। आज हम जानेंगे कि ctet का सिलेबस क्या होता है, आप किस तरीके से अपनी स्टडी को करें कि आप ctet क्वालिफाई कर जाएं, ctet को कैसे आप क्वालिफाई करें, ctet कितना सरल कितना कठिन है, इसका सिलेबस क्या होता है, क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, आज हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे। अगर आप पहली बार ctet का एग्जाम देने जा रहे हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर आप देखिएगा। ये वीडियो आपकी परीक्षा में बहुत ही सहयोग करने वाला है। आज हम जानेंगे ctet के सिलेबस के बारे में। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, दोस्तों में शेयर करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आसानी से आप तक मिलता रहे। सबसे पहले हम जानेंगे प्राइमरी लेवल का सिलेबस क्या होता है। कक्षा 1 से 5 तक जो भी स्टूडेंट्स इसमें एलिजिबल होते हैं योग्यता के हिसाब से, तो आपका सिलेबस क्या होगा, आप कैसे पढ़ाई करें कि आप ctet को क्वालिफाई आसानी से कर पाएं, फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्वालिफाई कर पाएं, कैसे करेंगे, आज हम सिलेबस पे चर्चा करेंगे। सिलेबस जैसा कि इसका होता है, आप देखेंगे लिखा हुआ है paper first for class 1 to 5 primary stage, duration of examination 2.5 hours. जैसा कि इसमें बता रहा है कि जो पेपर आपका होता है वो 2.5 घंटे का होता है, 2.5 आवर्स का होता है पेपर। और इसमें structure and content all compulsory दिया गया है। जैसे इसमें आप देख रहे हैं, सबसे पहले यहां पर देखेंगे नंबर 1 पे लिखा हुआ है child development and pedagogy compulsory. उसके बाद में इसके जो क्वेश्चन आपके आएंगे ये 30 क्वेश्चन आएंगे, यहां से 30 एमसीक्यू दिया गया है, 30 क्वेश्चन यहां से आएंगे और 30 मार्क्स इसके लिए दिए जाते हैं। फिर जो नंबर सेकंड दिया गया है मैथमेटिक्स दिया गया है। मैथमेटिक्स जो होता है कंपलसरी होता है प्राइमरी लेवल में, इसमें भी 30 क्वेश्चन आएंगे और 30 अंक इसके लिए निर्धारित किए जाएंगे। इसके बाद में जो थर्ड होता है इसके अंदर, थर्ड जो इसका पेपर का पार्ट है वो है एनवायरमेंटल स्टडीज, अर्थात पर्यावरण अध्ययन। सभी अभ्यर्थियों के लिए कंपलसरी होता है, चाहे वो आर्ट ग्रुप के हों, साइंस ग्रुप के हों। 30 मार्क्स इसके लिए भी निर्धारित किए गए हैं और 30 क्वेश्चन मार्क्स यहाँ पे दिए गए हैं। 30 क्वेश्चन होते हैं, 30 मार्क्स इसके लिए निर्धारित होते हैं, अर्थात एक क्वेश्चन एक अंक का होता है। माइनस मार्किंग इसके अंदर नहीं होती है, ये भी आप ध्यान देंगे। लैंग्वेज फर्स्ट जो आपकी है, जैसे हिंदी है, जो भी आपकी फर्स्ट लैंग्वेज है वो कंपलसरी होती है। सेकेंड जो होती है वो भी आपकी कंपलसरी होती है। सेकेंड भाषा अपनी जरूरत के हिसाब से आप ले सकते हैं। आप इंग्लिश लेना चाहें, उर्दू लेना चाहें, संस्कृत लेना चाहें, या आपकी जो भी भाषाएं हैं जिसे आप अच्छे से जानते हैं उस भाषा को जब आप ऑनलाइन एप्लीकेशन इसका फिल करें वहां पर आपको सेलेक्ट करना होता है। फिर यहां पर दिया गया है 30 मार्क्स, 30 क्वेश्चन, 30 मार्क्स, 30 एमसीक्यू आएंगे और 30 मार्क्स इसके लिए निर्धारित किए गए हैं।
तो यहाँ से आप देखेंगे कि 150 मार्क्स और 1 यहाँ पर 50 जो है क्वेश्चन के साथ मार्क्स दिए गए हैं। तो 150 एमसीक्यू और 150 मार्क्स अर्थात 150 क्वेश्चन होंगे और 150 अंकों का पेपर आपका होता है। ये होता है प्राइमरी लेवल का। जो प्राइमरी लेवल के स्टूडेंट हैं उनके लिए ये सारी चीजें यहाँ पर सिलेबस में बताई गई हैं। इसके हिसाब से आप पढ़ाई करें। Child development, mathematics, environmental, language first और सेकेंड। तो आप इस तरीके से क्वेश्चनों को देख सकते हैं। अब बात करते हैं हम जूनियर लेवल की। जो जूनियर लेवल के अभ्यर्थी हैं उनका सिलेबस क्या होता है, वो किन किन सब्जेक्टों पर ज्यादा ध्यान दें, किन को पढ़ें, इसके लिए हम प्राइमरी के बाद जूनियर लेवल का सिलेबस देखते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे लिखा हुआ है paper second for classes six to eighth elementary stage, duration of examination two and half hours, structure and content all compulsory यहाँ पर दिया गया है। इसमें आप देखेंगे सबसे ऊपर जो लिखा हुआ है यहाँ पर आप देखते हैं लिखा है चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी, यहाँ पर दिया है कंपलसरी होता है। इससे आपको 30 एमसीक्यू मिलेंगे, 30 मार्क्स इसके लिए निर्धारित किए गए हैं। फिर अगला जो होगा मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स एंड साइंस, यहाँ पर लिखा है 60 से क्वेश्चन आएंगे, 60 मार्क्स होंगे। इसमें भी लिखा है for mathematics and science teacher, तो ये उन सभी अभ्यर्थियों के लिए होता है जिन्होंने साइंस ग्रुप में आवेदन किया है, अर्थात जो साइंस ग्रुप विज्ञान वर्ग के अभ्यर्थी होते हैं उन्हें mathematics and science option select करना होता है फॉर्म भरते समय। आप जब फॉर्म भरे होंगे या आप भरेंगे तो इसमें जरूर ध्यान देना है आपको कि आप अगर साइंस ग्रुप से हैं तो आपको मैथमेटिक्स एंड साइंस सेलेक्ट करना है और आपके जो क्वेश्चन होंगे वो मैथमेटिक्स एंड साइंस से रिलेटेड ही आएंगे। अर्थात अथवा अगर जो अभ्यर्थी कला वर्ग से आते हैं उनको सेलेक्ट करना है social studies and social science, social study and social science आपको सेलेक्ट करना है। क्वेश्चन आपके भी 60 रहेंगे, मार्क्स उस आपके लिए भी 60 निर्धारित किए गए हैं। इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं कि ये जो आपकी यहाँ पर लैंग्वेजेस होंगी वो यहाँ पर कंपलसरी है। जैसे कि बताया गया है language first, first language compulsory है, सेकेंड लैंग्वेज भी कंपलसरी है। तो इस तरीके से आपको जिस लैंग्वेज का अच्छा ज्ञान है उसे आप सेलेक्ट करेंगे, चाहे वो इंग्लिश हो, संस्कृत हो, उर्दू हो या अन्य कोई भाषा जो आपको आती है उसे आप सेलेक्ट करेंगे। तो पहली भाषा अगर आप हिंदी लेते हैं तो आपको सेकंड भाषा दूसरी लेनी पड़ेगी। यहाँ से इसी तरीके से आप देखेंगे अन्य भाषाएं भी दी गई हैं, उसी के हिसाब से आपको यहाँ सेलेक्ट करना है। और 30 क्वेश्चन आपको लैंग्वेजेस के मिलेंगे, 2 लैंग्वेज के आपको 60 क्वेश्चन बनेंगे, 60 मार्क्स निर्धारित किए गए हैं। इसी तरीके से आपका 150 एमसीक्यू आएगा, 150 मार्क्स इसके लिए भी निर्धारित किए गए हैं। तो इस तरीके से आप लोग अपनी स्टडी करनी है ताकि आप परीक्षा में फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्वालिफाई कर जाएं। दोस्तों इस तरीके से जब आप पढ़ेंगे तो आपको जरूर ही सफलता मिलेगी। देख सकते हैं इसका सिलेबस क्या है। तो आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, दोस्तों में शेयर करें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से मिलता रहे।
मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।